Welcome to the another vlog guys. और काफ़ी धूप आई हुई है आज भी रूम में, और कपड़े तो पंद्रह मिनट में ही सूख गए। मैंने नेक्स्ट डे व्लॉग कंटिन्यू किया और यहाँ पे पी रही हूँ सुबह की चाय, और बहुत सारा काम बाकी है अभी। चाय पीने के बाद मैंने टाइम पास किया, रील्स वगैरह देख ली और सीरियल्स के एपिसोड्स भी मैंने डाउनलोड कर दिए। और यहाँ पे अभी दोपहर को चटाई बिछा के सो गई थी। और अभी है इवनिंग का टाइम, और अभी मैंने इवनिंग की टाइम पे चाय नहीं पी, नींबू पानी पिया। और यहाँ पे भगवान जी के आगे दिया भी जल रहा है। सुबह से हम लोग दिए में थोड़ी थोड़ी देर बाद तेल डालते ही रहते हैं। और ये सामान लेके आई है मेरी भाभी, तो उनके रूम में रखा हुआ था। तो ये हमारे घर पे इसको अभी मराठी में तो रवि बोलते हैं, हिंदी में क्या बोलते हैं ये तो मुझे नहीं मालूम। अगर आप लोगों को मालूम है तो आप लोग कमेंट करके बताना। तो हमारे घर की रवि जो है वो ख़राब हो गई थी, इसलिए दूसरी वाली ले आई। और ये टू इन वन slicer भी लेके आई है रूम से। तो एक ऑलरेडी हमारे पास था जिससे चिप्स बनते हैं। और ये जो है ना, इसमें से शायद अभी पोटैटो का फ्रेंच फ्राइज़ जैसा हम लोग इसको काट सकते हैं। तो अभी इसका प्लास्टिक निकाल देती हूँ ताकि ये अच्छे से डिटेक्ट हो जाए और आप लोगों को भी दिख जाए। ये बहुत काम की चीज़ लग रही है मुझे, और अभी भी डिटेक्ट नहीं हो रहा। कितना टाइम लेगा अभी। और इस साइड से हम लोग चिप्स वगैरह निकाल सकते हैं, और उसी साइड से दूसरी तरफ से फ्रेंच फ्राइज जैसा हम लोग पोटैटो और गाजर का भी शायद निकलेगा। मैंने अभी तक यूज़ नहीं किया है, यूज़ करने के बाद आप लोगों को दिखा दूँगी। और इसका प्राइस है three hundred ninety nine, two in one है, तो आप लोग ख़रीद सकते हो। और आज थी महाशिवरात्रि, तो यहाँ पे साबूदाने की खिचड़ी बच चुकी है। और फिर ये रहा शाम का व्यू, तो यहाँ तक धूप अंदर आती है घर में। और ये विंटर में अच्छा लगता है यहाँ पे बैठ के खाना खाने के लिए, लेकिन समर में बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता। और बहुत देर बाद इस तरफ रहता ही है धूप। और यहाँ पे मैं खड़ी हूँ, और ये शाम के वक्त सारे लोग खेत से आते हैं अपने अपने जानवर लेके। तो यहाँ पे बहुत सारे अभी बकरियाँ आई है, तो बहुत लोगों के पास होती है गांव में। अभी मैं टेरेस पे थोड़ा सा घूमने के लिए आई थी, तो आप लोगों को व्यू दिखा देती हूँ। गांव में काफ़ी अच्छा होता है व्यू, तो आसमान काफ़ी साफ़ है अभी, पक्षी वगैरह भी आते जाते रहते हैं। और अभी मेरी मम्मी पापा गए थे खेत में, तो मिर्चियाँ लेके आए और कॉर्न भी लेके आए बहुत सारे।
तो ऐसे ही हम लोगों ने रख दिए और यहाँ पे दिया जलाया तुलसी वृंदावन के पास। हर शाम को हम लोग दिया जलाते हैं और सारे लोग ही जलाते हैं। और नेक्स्ट डे मैंने ब्लॉग कंटिन्यू किया और यहाँ पे मैंने कपड़े डाल दिए मशीन में और ये डिटर्जेंट पाउडर के हाथ से ही बटन दबा दी थी। और फिर तब तक मैं रूम वगैरह क्लीन कर दूँगी तो यहाँ पे अभी झाड़ू लगा दूँगी और बेडशीट भी मैंने मशीन में डाल दिया है धोने के लिए। और अभी ऊपर नारियल रखा था तो वो भी धूप में सुखाने के लिए रख दूँगी। तो चलते हैं अभी रखने के लिए बाहर। और फिर मेरे बैग पे भी बहुत ज़्यादा धूल बैठ गई है तो इसे भी साफ़ करना है, टेबल भी साफ़ करना है। दो दो दिन बाद ये साफ़ करना पड़ता है क्योंकि अभी मेन रोड पे घर है तो बहुत ज़्यादा धूल आती है। और यहाँ पे मैंने बैग साफ़ कर दिया, टेबल भी साफ़ कर दिया और अभी नीचे वाला फ़र्श भी साफ़ कर दूँगी। तो आप लोग देख सकते हो कितना गंदा पानी निकला है, मैंने फ़र्श साफ़ किया है और बाहर का आँगन भी आज झाड़ू लगाऊँगी और फिर पानी भी डाल दूँगी। तो ये भी काफ़ी गंदा हो गया था और अभी झाड़ू भी मैंने लगा दिया और यहाँ पे सारा कचरा जमा की थी और कचरे के डिब्बे में डाल दी हूँ, कचरा जला दी हूँ और रूम में पोछा लगाना हुआ और फिर बाद में मैंने बाहर भी तीन चार बकेट पानी डाल दिया और अभी काफ़ी फ्रेश लग रहा है बाहर और ये अच्छे से सूख जाएगा और धूल भी उतना नहीं आएगी। तो इसी के साथ व्लॉग करते हैं ख़त्म।